Hi my YouTube family, this is Vishakha. I hope you all are doing well and great. तो आज के वीडियो में मैं आपको कुछ अच्छा खास दिखाने वाली हूँ। अगर आपके बाल है ना बहुत ज़्यादा फ्रीजी है और आपके स्कैल्प ड्राई हैं और आप इसको लेके बहुत ज़्यादा परेशान हैं तो ये वीडियो आपके लिए है और सबके लिए है जिनके लिए ये प्रॉब्लम्स जिनको होते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए। अगर आप मेरे चैनल में नए आए हो तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए और एक लाइक भी ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए एक एलोवेरा जेल जो कि मैंने अपने प्लांट से लिया है। मैंने यहाँ पे एक्चुअली दो लिया है। आप आपके अकॉर्डिंग, आपके हेयर के अकॉर्डिंग आपको एक या दो चाहिए, आप उस हिसाब से ले सकते हैं। आपके अगर शॉर्ट हेयर है आपको एक एलोवेरा भी काफ़ी है, ठीक है। मेरे थोड़े जो हेयर जो है वो ज़्यादा लंबे तो नहीं है, बट मेरे जो लेंथ जो मेरे जो हेयर है वो थोड़ा हैवी है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे दो एलोवेरा लिया है, ठीक है। तो आप इसको कट कर दीजिए, उसके बाद इसके जो जेल है उसको निकाल दीजिए। एक बाउल में नहीं, आप इस तरह से लीजिए और इसको ऐसे ही एक कट क्रीज बनाइए, इसको कट कर दीजिए ताकि इसके जो जेल है वो इजीली आ जाए और आप इसको स्कैल्प में जो है आप इजीली आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसके जो जेल है वो रहेगा नहीं और डायरेक्ट अपनी स्कैल्प में और अपने हेयर पे अच्छे से लग जाएगा, ठीक है। आप देख सकते हो मेरा हेयर जो है बहुत ज़्यादा फ्रीजी हो गया है और बहुत ज़्यादा ड्राइनेस भी लग रहा है। तो मैं पहले ना इसको एलोवेरा को अपनी स्कैल्प में जो है आपको स्कैल्प में ही अप्लाई करना है, ठीक है। जो भी हमारे प्रॉब्लम्स होते हैं, जैसे कि मैंने बताया कि आपके जो ड्राई हो जाते हैं आपके हेयर, तो वो ड्राई होने होने के लिए ये ख़त्म करेगा। उसके साथ ही आपके जो हेयर के जो टेक्सचर है वो धीरे धीरे इम्प्रूव होने स्टार्ट हो जाएंगे। और आपको अगर एलोवेरा से ना किसी किसी को इचिंग भी होते हैं तो ये जो इचिंग का भी प्रॉब्लम है वो भी सल्यूशन कर देगा। हाँ, अगर आपको अगर आप पहली बार लगा रहे हैं तो आपको इचिंग हो सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है ये कंटिन्यूसली होता रहेगा। आप इसे हफ्ते में हफ्ते में तीन बार लगाइए। अगर आप तीन बार भी नहीं लगा सकते, हफ्ते में कम से कम आप इसे दो बार इसे ज़रूर से ज़रूर यूज़ कीजिए, ठीक है, ताकि आपके जो स्कैल्प के जो टेक्सचर है वो धीरे धीरे स्मूथ होता जाएगा और आपके जो भी डैंड्रफ के प्रॉब्लम हो वो ख़त्म हो जाएंगे। और स्कैल्प जो स्कैल्प जो आपके ना दर्द होते होंगे या फिर अपने स्कैल्प में बहुत ज़्यादा ड्राई होने के कारण ही होता है, तो ये सारे चीज़ों को इम्प्रूवमेंट होगा, ठीक है। तो इसको आप पहले अपनी स्कैल्प में अच्छे से लगा लीजिए। आप देख सकते हो जेल जो है ना कितना बढ़िया तरीके से लग रहा है मेरे स्कैल्प में। और आपको स्कैल्प में ही लगाना है। आपके हेयर लेंथ तो वैसे भी ठीक ही होते हैं, जो भी प्रॉब्लम होते हैं स्कैल्प से होते हैं। तो आप स्कैल्प से लगाइए, ऊपर नीचे दाएँ बाएँ आपको जिस तरह से जैसे भी लगाना है आप लगा सकते हो। मैं यहाँ पे कोई कोम यूज़ नहीं कर रही हूँ, बस अपनी स्कैल्प में लगा रही हूँ और मैं अपने बाल हटा के मेरे को दिख भी नहीं रहा है तो मैं इसको लगा रही हूँ। तो आप भी इसको अच्छे से लगा दीजिए। बाकी जो बचे हुए जो एलोवेराज हैं ना, मैं इसके जो पत्ते होते हैं मैं इसको फेंकती नहीं हूँ, इसको भी मैं एक जार में डाल दूँगी। और मेरे जो बचे हुए थोड़े से एलोवेराज हैं उसको भी मैं यहाँ पे कट कर दूँगी। और इस सारे प्रोडक्ट को, ये सारे सॉरी प्रोडक्ट <laughs> और ये सारे एलोवेरा को मैं एक साथ जार में भर्ती कर दूँगी और इसको अच्छे से मैं पीस लूँगी, ठीक है। ये सेकंड स्टेप है हमारा, इसको ध्यान से देखिएगा और लास्ट तक ज़रूर देखिएगा कि मैं इसे जो फार्मूला है, ये जो मास्क है बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। तो अपने हेयर की जो मास्क, आप कोई भी मास्क यूज़ कर रहे हैं हफ्ते में आपको दो बार ज़रूर यूज़ करना चाहिए और एक बार आपको ऑयलिंग ज़रूर करना चाहिए, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे अपनी जो मास्क है वो मास्क के लिए मैंने यहाँ पे जो मिक्सचर जो लिया था उसके लिए मैंने यहाँ पे एक बाउल में निकाल लिया है। उसके बाद आपको ना ये सारे जो ढक्कन में लगे होते हैं उसको भी ले लेना है, ठीक है, कि प्रोडक्ट खाली नहीं जाना चाहिए। तो इसको ना अच्छे से दो मिनट के लिए मिक्स कीजिए। तो आप देख सकते हो इसका जो टेक्सचर है ठीक वही है जैसे हम एलोवेरा जेल को निकाल के भी करते हैं, ठीक है। तो उसको पत्ता को इसीलिए मैं नहीं फेंकती हूँ, वो भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेदार है। हमारे जो भी फंगल इन्फेक्शन होते हैं और हमारे हेयर के जो भी डैंड्रफ प्रॉब्लम होते हैं उसको ख़त्म करने में हेल्प करता है। तो आपके हेयर में जितने भी आपको ऑयल की ज़रूरत है आप उस हिसाब से लीजिएगा। मैं यहाँ पे फोर टेबल स्पून ले रही हूँ क्योंकि ये मेरे हेयर के जो लेंथ को ये अच्छे से लगाने में इजी हो जाए, ठीक है। तो फिर इसको अच्छे से एक मिनट के लिए इसको अच्छे से मिक्स करना है ताकि ऑयल और जो एलोवेरा का टेक्सचर जो होता है वो थोड़ा थिक होता है, तो ये थोड़ा सा मिक्स करने में ही ये बहुत अच्छे से दोनों का जो टेक्सचर होता है वो एकदम हमको अच्छे से टेक्सचर में मिलता है। और ये देखिए हमारा जो हमारा जो मास्क जो है वो पूरा रेडी हो गया है। Now it's time to apply. तो अपने जो हेयर में मैंने लगाया था एलोवेरा जेल, आप इसको ट्वेंटी मिनट तक रखना है। तो आप मेरे हेयर की हालत देख सकते हो कितना गंदा है। तो आपको ना हेड मसाज हेड मसाज बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यह हमारे ब्लड सर्कुलेशन को अच्छा करता है, हमारे जो भी हेयर के जो भी टेंशन होता है ना वो दूर करता है। और हमारी जो आ, मतलब जो टेक्सचर होते हैं हेयर के वो वो इम्प्रूव करने में ये बहुत अच्छा हेल्प करता है। तो हेड मसाज आपको ज़रूर करना है, जब भी कोई मास्क या फिर ऑयलिंग कुछ भी कर रहे हैं तो हेड मसाज भी ज़रूर कर दीजिएगा उसके साथ, ठीक है। तो इसको अच्छे से देखिए स्कैल्प में लगाना है और अपनी हेयर की लेंथ में और हेयर की एंड में भी आपको अप्लाई करना है, ठीक है। क्योंकि हमारे हेयर को हेयर में ऑलरेडी स्कैल्प में एलोवेरा का जो जेल था उसको अप्लाई किया था हमने, तो इसको बहुत ज़्यादा एक जगह में अप्लाई करने की कोई ज़रूरत है नहीं। थोड़ा-थोड़ा अप्लाई करके छोड़ दीजिए ताकि हमारे जो फंगल इन्फेक्शंस एंड हमारे जो ड्राई एरियाज जो होते हैं और उसके लिए मैंने अप्लाई किया हुआ है, ठीक है। मैं थोड़ा-थोड़ा बात कर रही हूँ अपनी सिस्टर इन लॉ के साथ और उसके साथ ही मैं बाबा बहुत तकलीफ़ होता है यार। तो अब चलो ठीक है। तो इसको आप ना अपने हेयर के लेंथ में और एंड में लगा लीजिए, जैसे कि मैंने बोला है। अगर आप मेरे वीडियो में पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो को देखते रहिए और देखते देखते एक लाइक तो बनता है बॉस। अगर आपको ये काम आए तो कमेंट कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब भी कर देना बॉस। इसमें कुछ आपका एक पैसा भी नहीं लगेगा और आपको मैं ऐसे ही मज़ेदार रेमेडीज़ आपको बताती जाऊँगी, ठीक है। तो पहले मैंने सोचा है कि आ, मेरी जो चैनल है मैं पहले आ, इसमें सारे वीडियोस बनाती थी। अगर आपको नहीं पता है तो आ, मैं बता दूं कि मैं पहले आपको जो मेरे फ़ोटो शूट्स होते हैं कुछ भी होते हैं मैं सारे वीडियोस डालती हूँ। तो अभी मैं जो अपने वीडियोस हैं मैं अपने हेयर एंड जो भी स्किन केयर की रूटीन है उसी पे ही बनाऊँगी। तो आप सबका प्यार रहेगा तो मैं अच्छे से मैं सोच रही हूँ आगे चल पाऊँगी, ठीक है। तो आप इसको अच्छे से अपने हेयर में पूरा अप्लाई कर दीजिए आगे पीछे। तो मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ। इस आपके जो हेयर में अप्लाई होने के बाद ना आप इसे बॉन बना दीजिए। आपके पास अगर शावर कैप है आप उसको भी लगा सकते हो ताकि आपके जो मास्क है, हेयर मास्क है, उस पर कोई भी डर्ट ना रहे, ठीक है। तो अगर नहीं है तो आप इसे पॉलीथीन भी यूज़ कर सकते हो। इसको लगाने के बाद थोड़ा मेरा हेयर जो है थोड़ा सा हेवी फील हो रहा है, कोई नहीं। तो इसको देखते हैं, इसका जो रिज़ल्ट है मैं आपको दिखाती हूँ, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे अपना जो हेयर है वो वॉश कर लिया है। लुक the shine guys, ये बहुत ही अच्छा शाइन प्रोवाइड करता है। देखिए कितना अच्छा शाइन दिया है। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। तो अच्छा लगा है तो लाइक कमेंट शेयर करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much for watching guys.